हेलो फ्रेंज, स्वागत है आपका हमारे चैनल सुपब टॉप 10 में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे दस साउथ हिक्टर की जो बहुत ही अमीर है तो आईए जानते हैं इनके बारे में भारतिय सिनेमा प्रेमियों ने अपने प्री अभिनेताओं को इतना शने दिया है कि आज वे इसी सनेंग की वज़े से सम्मानित भी हैं और अमीर भी हिंदी सिनिमा की बात करें तो यहां 1 से 1 अभिनेता बहुत ही पैसे इनके पास है और अथा संपति है शारू खान नमिता ब करेंगे ऐसे ही साउथ सटर के बारे में जोकि इनके पास बहुत ही संपती है और यह बहुत ही आमीर है तो आई galaxy 밭ौन नगार्जुन अभीनेदाओं में से है जिनोंने हिं। के फिलम sacrificed कर अपने अभीनेय का ज़ादु दिखाया है इसके अलामा उनके साउथ की फिल्म के हिंदी डव वर्जन को भी हिंदी सिनेमा के दर्सकों ने खुब पसंद किया है बीते पैते सालों से हिंदी तमिल तेल्गू और करनडभासाओं की सौच से भी अधिक फिल्मों में काम कर चुके है नागारजुन और यह सबसे पहले नंबर पे आते हैं जो कि इनके पास बह पहा जाता है चिरंजीवी को साउथ की लोग रजनी कांत और कमल हसन से भी जितना हीश्ट नेया करते हैं और सम्मान भी देते हैं अपनी 150 फिल्म के लिए 27 करोड रुपए की चार्ज करने वाले चिरंजीवी की कुल संपत 1500 करोड है 150 करोड से लेकर 100 करोड तक की कीमत वाले बंगलों के मालिक चिरंजीवी के पास लगबग 10 लगजरी गाड़ियां है नमबर 3 रजनी कांत माना जाता है कि दक्षपिर भार सिनेमा के भगवान का है जाने वारे सूपरस्टार रजनी कांत की कुल संपत 400 करोड रुपए तक की है इसकी अलामा वह हर साल लागों रजनम से अपने नमबर 4 या nta जिनियर नंद मुराति तार का रामा राव साउथ फिर्म hacks रस्टी का एक जाना माना नाम है लेकिन उन्हें लोग या नाम से जानते हैं साउथ फिर्म meva रस्टी के सबसे बड़े घराने से तालू रखने वाले इस अभिनिता के दादा और पिता भी साउत के बड़े इश्टार माने जाते थे इनके दादा एंटियार रामा राव आंधर प्रदेश की मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं करीब 2700 करोड रुपए की कुल संपत की माली जुनियर एंटियार दच्षिर स्नेमा के सबसे अमीर अभिनिताओं में से एक माने जाते हैं नमबर फाइफ कमल हसन कमल हसन उन अमीर अभिनिताओं में से हैं जो किसी भी परिचे के मोहताज नहीं होते मीडिया रिपोर्स की अनुसार साउत के अलामा हिंदी की कई सूपर हिट फिल्मों में काम कर चुके हैं कमल हसन इनकी कुल संपत 700 करोड रुपए से जादा है कमल हसन ही थे जो इन्होंने पहले भारतिय विनिता बने थे इन्होंने साल 1994 में फीस की रूप में एक करोड रुपए लिये थे नमबर सिक्स राम चरण अपने पिता चरण जीवी की नकसे कदम पर चलते वे राम चरण भी फिल्मों में धहमाल मचा रहे हैं उन्होंने हिंदी सिनेमा में अपना भाग आजमाने की कोसिस की लेकिन वह हिंदी से ज़्यादा साउथ सिनेमा में ही काम्याब रहे है इन्हें साउथ सिनेमे का यूथ आईकर माना जाता है मेगा इस्टर चिरन जीवी की बेटे और सुपर इस्टर पवन कल्यान की भतिजे रामचरन की कुल संपत करीब अठाई सो करोड रुपे बताई जाती है साउथ सिनेमा में अपने प्रसंसकों के बीस थाला पती के नाम सी प्रशलित अभिनेता विजे को दक्षिर फिल्म उद्यों का सबसे बड़ा एक्शन कलाकार माना जाता है विजे उन भिनेताओं में से हैं जिनके पास अपना खुद का एक फैन बेस होता है जो अपने प्रिय भिनेता के लिए मरने मानने पर उतारू हो जाते हैं इनके पास कुल 410 करोड रुपे की संपती है नंबर एट नंदा मूरी बालक्रिष्ण नंदा मूरी बालक्रिष्ण का कद साउथ सिनेमा में कहीं से भी चिरन जिवी या नगार्जुन से कम नहीं है उन्हें भी इस इंडर्श्टी का मेगा स्टार माना जाता है तमिल तेल्गु और कंणर जैसी भासाओं में 100 से भी जादा फिल्मों में काम कर शुके हैं इनके पास लगबग 800 करोड रुपे की संपती है नंबर नाइन अलू अर्जुन अलू अर्जुन की कुल संपती 350 करोड रुपे की है साउथ इंडियन फिल्म इंडर्टी के सबसे महंगे स्टार में से एक माने जाते हैं जैसे कि किसी सुपर स्टार की फिल्म का इंतजार रहता है वैसे ही अलू अर्जुन के भी फैन को अलू अर्जुन की फिल्म का बहुत ही बेसबरी से इंतजार रहता है नम्बर टेन प्रभास उपल पती वेंकटी, शुरि नरायन प्रभास, राजू लोगों के बीच प्रभास नाम से जाने जाते हैं फिल्म बाहू वली में सांदार प्रदर्सन की बाद प्रभाश हर तरह के फिल्म इंडरस्टी में एक जानावाना नाम बन चुके है उन्हें 2019 में एक्शन फिल्म स्थाहोस के द्वारा बॉलिवड में डेब्यू किया था प्रभाश के कुल संपती करीब 200 करोड रुपय की है तो ये रहे साउत के 10 सबसे अमीर अभिनेता अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक करिएगा और फ्रेंड्स प्रेमडी के साथ जरूर सेयर करिएगा एंड हमारे चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुर न खुलेगा थैंक यू फर वाचिंग थिस वीडियो